दोस्तों नमस्कार, मैं Uttam Patel Bilaspur mushroom lab and training centre से। जैसा कि आप सभी को पता है कि पैरा मशरूम उत्पादन का समय आ गया है, तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आप छत के ऊपर ऑस्टर मशरूम का सेट बनवाना चाहते हैं तो किस प्रकार से बना सकते हैं। जैसा कि हमने पहले वीडियो में आपको बताया था कि छत के ऊपर आप ऑस्टर मशरूम के लिए कैसा स्ट्रक्चर तैयार कर सकते हैं, तो अभी जिस वीडियो में हम देख रहे हैं ये पिछले वाला ही हमारा स्ट्रक्चर है जो हमने ऑस्टर मशरूम के लिए बनाया हुआ था। ये आप देख सकते हैं कि ऑस्टर मशरूम वाली रस्सी अभी भी इसमें लटकी हुई है, हालांकि हम इसको अभी निकालने वाले हैं। और ये जो साइड में बोरा लगा हुआ है ये नमी बढ़ाने के लिए हमने लगा रखा था, चूँकि अब ये बोरा पुराना हो गया है तो अब बस। और आप देख सकते हैं कि छत में हम जो है पैरा मशरूम के लिए स्ट्रक्चर बना सकते हैं। अगर आपके छत में भी इस प्रकार से जगह है तो आप एक छोटे से जगह से, एक छोटे से इन्वेस्टमेंट से पैरा मशरूम की खेती की शुरुआत कर सकते हैं। और ये हमारे छत में पैरा मशरूम के लिए सेटअप बनना शुरू हो गया है। ये जो हमारा सेटअप है ये हमने ऑस्टर मशरूम के लिए बनवाया था, इसलिए आपको ऊपर में बांस लगे हुए दिखाई दे रहे हैं। और इसको हम जो है अभी पैरा मशरूम उगाने के लिए मॉडिफाई करा रहे हैं। जैसा कि आपको पता है कि पैरा मशरूम के लिए जो है रेक की ज़रूरत पड़ती है, तो हम इसमें जो है रेक बनवा रहे हैं। हम टोटल इस एरिया में 3 रेक बनवाएंगे, 3-3 करके, तो टोटल इस प्रकार से 9 रेक हो जाएगा। और ये हमारे छत में जो है रेक बनने का काम चालू हो गया है। इस प्रकार से नीचे में मजबूती के साथ हमें बेस देना पड़ेगा ताकि हमारा जो स्ट्रक्चर है मजबूती से बन सके। और ये दो जो बांस है इसमें हम बेड लगाएंगे। इस वाले बांस को आप इग्नोर करिएगा, ये सारे बांस से अभी एक एक करके हम रेक बनाएंगे। और जो रेक बनेगा उन 2 रेक के बीच में हम 2 फीट से 2.5 फीट का गैप देने वाले हैं ताकि हमें काम करने में आसानी हो सके। और ये जो बांस रखा हुआ है ये साइड में हम जो है स्टोर के लिए थोड़ा सा स्ट्रक्चर बनवा रहे हैं ताकि हमें कुछ अगर सामान स्टोर करना हो तो हम वहाँ पर स्टोर कर सकें। और ये देख सकते हैं ये कोई बहुत बड़ा सेटअप या बहुत बड़ा स्ट्रक्चर नहीं है। इस वीडियो को बनाने का मकसद केवल यह है कि हम आपको ये बता सकें कि आपको मशरूम उगाने के लिए बड़े किसी स्ट्रक्चर की ज़रूरत नहीं है, आप छोटे से जगह में मशरूम की खेती की शुरुआत कर सकते हैं। और फाइनली हमारा पैरा मशरूम का शेड बन के रेडी हो गया है। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसा बना हुआ है। तो ये देख सकते हैं आप लोग, ये दो जो बांस आपको दिखाई दे रहा होगा, ये वाली और ये वाली, इसमें जो है आपका पैरा मशरूम का बेड लगेगा। और ये जो बांस लगा हुआ है, यह जो बांस है ये सपोर्टिंग के लिए है, इसको आप इग्नोर करिएगा, ये दो बांस मेन रहेगा।
और जैसा कि आपको पता है कि छत्तीसगढ़ में अनएक्सपेक्टेड बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, तो फिलहाल हमने जो ड्राई मशरूम है उसके इसके ऊपर रखा हुआ है। बाकी इसमें अभी अगले हफ्ते से मशरूम लगना चालू हो जाएगा। ये देखिए हमने छत में जो है कितना अच्छा जो है सिस्टम बनवाया हुआ है और ये बहुत ही कम कॉस्ट में बन गया है। कम कॉस्ट यानी कि लगभग इसमें हम 12 से 15 हज़ार का खर्च आया होगा, क्योंकि आपको पता ही है शहर में बांस का रेट थोड़ा ज़्यादा रहता है और लेबर कॉस्ट भी थोड़ा ज़्यादा लगता है। तो फाइनली इस प्रकार से अगर आप चाहो तो अपने छत में जो है शेड बना सकते हैं बहुत ही, बहुत ही कम कॉस्ट में। देख सकते हैं छत को ना तो आपको तोड़ने की ज़रूरत है, ना कहीं पे कुछ छेदा करने की ज़रूरत है, बस साइड साइड से सपोर्ट से ये जो है सिस्टम बन जाता है। इसी शेड में हमने पहले ऑस्टर मशरूम लगाया था। अगर आपने उसका वीडियो नहीं देखा है तो उसका वीडियो का जो लिंक रहेगा आपको आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाकर उस वाले वीडियो को देख सकते हैं। बाकी इस सेट में आपको कुछ डाउट हो, कुछ और जानकारी चाहिए हो, कुछ समझ नहीं आ रहा हो तो आप हमें कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। बाकी एक बार मैं सेट आपको और क्लियर दिखा देता हूँ कि सेटअप कैसा है। ये देखिए, ये हमारे सेट का मेन इंट्रेंस रहेगा, ये मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए छोटा सा सेट है हमारा, एक्चुअल में इसको हम लोगों ने जो है R&D के लिए बनाया हुआ है। और ये हम लोग अंदर घुसे, अभी यहाँ पे कुछ सामान रखा हुआ है क्योंकि बारिश इतना ज़्यादा हो रही है कि सामान को जो दूसरे जगह ले जाने का हमें समय नहीं मिल पा रहा है, तो अभी कुछ सामान इसमें रखे हुए हैं, तो ये दो तीन दिन में हट जाएगा और बाकी फिर इसमें कंटिन्यू जो है पैरा मशरूम लगना चालू हो जाएगा। मेन इस वीडियो का बनाने का मकसद ये है कि आप लोगों को बता पाएँ कि अगर आप एक छोटे स्केल से भी पैरा मशरूम की खेती करना चाहते हो तो एक छत से भी आप आसानी से पैरा मशरूम की खेती की शुरुआत कर सकते हैं। ये देखिए, ये तो ना कोई बड़ा फार्म है ना ही कोई बहुत बड़ा एरिया है, ये एक छोटा सा छत है जिसमें हमने पैरा मशरूम के लिए सेटअप बनवाए हुआ है। अब कंटिन्यू आपको इसी सेट से पैरा मशरूम के वीडियो देखने को मिलेंगे। अगर रेक की अपन बात करें तो 1, 2 और 3, एक सेट में हमने 3 रेक बनाया हुआ है। दो रेक के बीच में लगभग हमने 2 से 2.5 फीट का गैप दिया है ताकि हमें वर्क करते बन जाए। और ये देखिए, इसकी अगर लंबाई की बात करूं मैं तो पूरे टोटल सेट का लंबाई जो है 20 से 30 फीट है। वर्किंग एरिया की अगर बात की जाए तो हमने लगभग 20 फीट रखा हुआ है और ये 5 से 7 फीट का जगह जो है चलने के लिए रखा हुआ है, कुछ सामान स्टोर के लिए रखा हुआ है। बाकी जो सामान इसको आप इग्नोर करिएगा, इसका कुछ काम नहीं है, अभी ये रखा हुआ है, इसको हटा दिया जाएगा। और ये देखिए, ये अपना 1, 2 और 3 रैक्स, इस तरह से हमने टोटल जो है 1, 2 और 3 टोटल हमने 3 रैक बनाया हुआ है। तो वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और बाकी पैरा मशरूम संबंधित कुछ भी जानकारी चाहिए, स्पॉन चाहिए, केमिकल चाहिए, कुछ भी एनीथिंग, तो नीचे हमारे संस्था का नंबर दिया जा रहा है, आप हमारी संस्था में कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। और आप लोग जितना जल्दी हो सके पैरा मशरूम खेती की शुरुआत करिए, क्योंकि अभी लगभग 3 महीने का समय है जिसमें हम लोग अच्छे खासा जो है पैरा मशरूम की खेती कर सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में केवल इतना ही, मिलते हैं जल्द किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।